Realme ने Realme 5 Pro और Realme 5 इंडिया में लाँच कर दिया है Realme 5 Pro का अन्बोक्सिंग वीडियो तो मैंने पहले ही कर दिया है और इस वीडियो में मैं Realme 5 की अन्बोक्सिंग करने वाला हूँ तो चलिए सबसे विले फटा-फट देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहे है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और ये है Realme 5 का बॉक्स पैकिंग सबसे पहले तो जो खास चीज है इस है इस हैंसेट की वो यहां पर बॉक्स पर दिया हुआ है 5000 इमेज की बैटरी के साथ में आता है इसमें भी क्वार्ड कामरास दिया हुआ है जैसे Realme 5 प्रो में दिया हुआ है और ये जो विरेंट मेरे पास है इसमें 4GB RAM है 128GB internal storage space है और ये crystal blue color variant है तो चलिए इस box को मैं खोल देता हूँ और box के अंदर आपको ये डिबा मिलने वाला है इसमें user manual 1D card है और साथ में ये silicon case भी दिया हुआ है और box में आपको ये handset मिलेगा Realme 5 इस पर भी उसी प्रकार का diamond style texture दिया हुआ है जैसे हमने Realme 5 Pro में देखा था इसे फिलाल मैं साइड में रख देता हूँ बॉक्स में ये charger दिया हुआ है अब ये charger है इसकी रेटिंग है 5V 2A तो ये साधरन किसम का charger है मतलब कि ये जो handset है Realme 5 ये fast charging support नहीं करता है और ये है आखरी content USB to micro USB data cable और हाँ box में आपको ये SIM tray ejector pin भी मिलने वाला है तो ये है Realme 5 और ये दो color options में available है crystal blue और crystal purple ये जो variant आप देख रहे हैं crystal blue variant है देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये shine हो रहा है वैसे ये जो back है ये plastic का बना हुआ है overall build of finishing काफी बढ़िया है ये जो handset है थोड़ा सा भारी किसम का है वो इसलिए क्यूंकि इसमे 5000 image की battery है इसका वजन है तकरीबन 198 grams वैसे handset पकड़ने में काफी comfortable है एक हाथ से आप असानी से operate कर पाएंगे ये जो screen है 6.5 इंचीज का screen है HD plus resolution के साथ में आता है और ये corning gorilla glass protected है अब ये normal किसम का screen है amoled screen नहीं है क्योंकि ये जो handset है इसका प्राइजिंग है ये 10,000 रुपे के अंदर है इसका प्राइजिंग है वो है 9,999 रुपे power button right hand side पर दिया हुआ है और left hand side पर volume rocker है और यहाँ पर sim tray दिया हुआ है नीचे की तरफ speaker out vent है micro USB port है primary microphone है और audio jack भी दिया हुआ है ये handset अलग-अलग RAM ROM options में अवेलेबल होगा 3GB, 32GB, 4GB, 64GB और 4GB, 128GB और अच्छी बात ये है कि आपको triple slots मिलते हैं मतलब कि आप 2 nano sim और एक micro SD card का एक साथ इस handset पर उप्योग कर पाएंगे इसमें जो 5000 image की बैटरी का उप्योग किया गया है वो तो खास है ही लेकिन एक और खास चीज़ है और वो ये है कि इसमें Snapdragon 665 AIE octa-core processor का उप्योग किया गया है जो 11 NM chipset है और 2 GHz पर इसे clock किया गया है Realme के जो 5 series है उसमें quad camera का उप्योग किया गया है तो यहाँ पर आपको एक normal camera मिलता है wide angle camera मिलता है macro camera है और portrait camera है तो megapixel के अगर बात करें 12 megapixel, 8 megapixel, 2 megapixel और 2 megapixel के quad camera से हैं और जो front camera है वो 13 megapixel का है camera की quality बढ़िया लग रही है यह है मेरा selfie sample और यह है night shot जो मैंने इसी handset से shoot किया हुआ है वैसे पूरा review का इंतिजार कीजिए उसमें आपको मैं बताऊंगा कि यह जो handset है इसका camera quality कैसा है इस handset पर आप PUBG game खेल पाएंगे कोई issue नहीं है तो दोस्तों यह है realme 5 बहुत ही बढ़िया handset है बहुत ही बढ़िया price tag की साथ में आता है कीमत है 9999 रुपे इसमें जो 5000 इमेज की बैटरी है और साथ में जो 665 octa core processor का उप्योग किया गया है पहला smartphone है इंडिया में जो इस processor का उप्योग कर रहा है तो यह दोनों का combination अगर आप देखें तो आपको आसानी से दो दिन से ज़ादा का battery life मिल जाएगा इसकी camera quality भी काफी बढ़िया लग रही है वैसे इसका जब मैं पूरा review करूँगा तो उससे हमें बहतर idea मिल जाएगा fingerprint sensor भी दिया हुआ है लेकिन यह पीछे की दिया हुआ है realme 5 और realme 5 pro के उपर मैं बहुत सारी videos बनने वाला हूँ तो अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर कीजिए इस video को like कीजिए share कीजिए और देखते रहिए